हाई दोस्तों वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको बताऊंगा कि आप एक्जाम के लिए जो भी फॉर्म बने जाते हैं उसकी फोटो को रिसाइस कैसे करेंगे बैसके लिए फोटो होती है वो दोसो या डेड़ सो के बी के बराबर होती है बट जो एक्जाम में फोटो एकस पहले देख लेंगे हम जैसे मेरी ये स्क्रीन पर आपको दिख रहेगी एक फोटो है इसकी प्रॉपर्टी पर जाएंगे इसकी साइज हम देख लेंगे कि बैसकली साइज क्या है तो आपको यहां दिख रहे हैं इसकी साइज 138KB है जो की एक्जाम में एकसेप नहीं यहां जाता है तो आप इसको रिसाईज क्रना है हमें तो चले चुली यह संइप्ले अपना पइंट ऑपिं कर ले रहें हम पैंट ओपन करेंगे हां पी पोटो हम पेस्ट कर लेंगे जो फोटो को टिसके करना है तो हमें इस फोटो को इडिट करना है अब मैंने फोटो को यहां ओपन कर लिया अब यहां पर साइज देख लेंगे सब्सक्राइब इसकी एक्च्वल साइज क्या है अभी जो एक्सी एक्च्वल साइज है यह 590 और 826 है अब यह 138 है तो इसको मुझे 60% तक कम करना है तो यहां पर अगर हम 190 दे देंगे तो यह MON 40 के भी तक हो जाएगा तो इसको हम ok कर देंगे और करने के बाद इसको हम area select कर देंगे थीक है फोटो कहें यह मैंने area select कर लिया इसको और इसको crop कर ले रहे हैं crop करने के बाद इसको हम safe कर लेंगे मैं इसको new one देते रहा हूं आप कुछ भी दे सकते हैं अब हम चलते हैं जहां पर अपनी फोटो को एडिट किया हूँ इसके मेरी फोटो जो रखी थी वो डिक्स्टाव पर रखी थी तो डेक्स्टाव हम उपन करेंगे और देखेंगे कि मेरी फोटो की रिसाइज होती है या नहीं होती अब आप देख सकते हैं जो पुरानी वाली फोटो थी 138 के भी थी आपकी प्रोपर्टीज दिखा दे रहे हैं यह 138 के भी है यह आप देख सकते हैं अब मेरी जो नी फोटो मैंने एडिट किया है नी वन के नाम से आप देख सकते हैं फोटो थी 7.3 के भी है प्रोपर्टीज में आप देख लीजे की फोटो 7.3 के भी है तो यह बहुत ही आसान तरीका है आपको फोटो को रिसाइज करने के लिए अब यहां पर आप फॉर्म भर रहे हैं यह फोटो को आप वहां पेस्ट कर सकते हैं अटेच कर सकते हैं अपने फॉर्म में यह एकसेप्टेबल रहेगा तो अगर दोस्तो मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब करिए कमेंट करिए और शेयर जरूर करिएगा थैंक्स सब्सक्राइब करें टेकटिशाथ चैनल को तबाएइज घंटे को हमारी वीडियो सबसे पहले जेकर दिये लिए